अरे Guddu और गुड़िया, तुम दोनों अभी तक सो ही रहे हो? अरे जरा देखते हैं कि बज कितने रहे। ओहो, यहाँ पर देखो सुबह के सवा नौ बज रहे हैं, यानी कि नौ बज के पंद्रह मिनट हो गए और तुम दोनों अभी तक सो रहे हो। यहाँ पर देखो दादी जी क्या कर रही हैं। अरे दादी जी आप क्या कर रही? ओहो, दादी जी के पास तो बहुत सारे रुपए पड़े हुए हैं। अच्छा अच्छा, लगता है दादी जी मार्केट जा रही हैं। वेरी नाइस। दादी जी तो देखो सुबह सुबह उठती हैं और अपना सारा काम निपटा लेती हैं, ये टाइम की बहुत पक्की हैं। लेकिन देखो इन दोनों को देखो कितने बेकार होते गए। अरे गुड़िया उठ जाओ उठ जाओ, अरे Guddu उठ जाओ उठ जाओ, देखो सुबह हो गई है और सुबह के नौ बज रहे हैं। अरे तुम दोनों क्या करते हो? अरे गुड़िया तुम जल्दी से उठ जाओ, समझी क्या? तुम्हें तो बहुत सारा काम है, अभी तुम्हें खाना पीना बनाना है, अभी नहाना धोना है, तुम्हें इतने सारे काम हैं, फिर भी तुमको समझ में नहीं आता। और यहाँ पर देखो चिंटू तो आज अपनी मम्मी के पास सोया था। अरे चिंटू तुम अभी सोते रहो, ठीक है, तुम तो छोटे बच्चे हो, लेकिन Guddu तुम कितने लापरवाह हो गए हो, तुम नहीं उठोगे तो ड्यूटी पर कौन जाएगा और ड्यूटी पर नहीं जाओगे तो काम कैसे चलेगा। और यहाँ पर देखो, अरे गुड़िया चलो तुम तो उठ गई हो ना, तो चलो अपना सारा काम कर लो। ये ठीक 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 ठीक, ये पहले तुम रसोई घर का काम कर लो, उसके बाद हम आते हैं तुम्हें और सारा काम बताएंगे, तुम्हें करना क्या क्या रहता है। यहाँ पर देखो Guddu क्या कर रहा है। अरे चिंटू आ जाओ आ जाओ, तुम्हारे मम्मी पापा उठ चुके हैं ना, तुम भी उठ जाओ बेटा जल्दी से। बहुत सही बहुत सही, तुम उठ गए हो ना, अब सोना नहीं है, ठीक है। अरे Guddu चलो अच्छे से उठ जाओ, क्या करते हो, लापरवाह बन जाओगे तो तुम्हारे बच्चे भी लापरवाह बन जाएंगे। लेकिन चिंटू यहाँ है तो पिंटू कहाँ है? अच्छा अच्छा, पिंटू आज अपने मम्मी पापा के पास नहीं सोया था। अरे पिंटू क्या बदमाशी है, तुम अपनी मम्मी पापा के साथ क्यों नहीं सोए? चिंटू तो अपने मम्मी पापा के साथ सोया था। अच्छा अच्छा, तुम्हें यहाँ फ्रीडम मिल चुकी है ना। यहाँ पर देखो उसे गाड़ी खेलने के लिए मिला है और पापा का फोन मिल गया है। अरे पिंटू तुम बिना पूछे पापा का फोन ले आए हो, दो दो फोन लौटा दो पापा का, फोन लौटा दो। Guddu ये लो, देखो देखो तुम अपने फोन का ध्यान नहीं रखते, तुम्हारे बच्चे अपना फोन लेकर उड़ जाते हैं, ठीक है, और उसमें गेम खेलते रहते हैं। ठीक है पिंटू बहुत बढ़िया, तो तुम आ जाओ वॉशरूम में, ठीक है, जल्दी से नहा धोकर तैयार हो जाओ, ठीक है, तुम्हें काम पर जाना है। और इसके बाद चिंटू और पिंटू को नहाना धोना है, क्योंकि उन्हें भी तो स्कूल जाना है ना। और यहाँ पर देखो ये कौन है, अरे भोलू राम, अरे भोलू राम जल्दी उठ जाओ, भोलू राम जल्दी उठकर बैठ जाओ, क्या करते हो, जल्दी से नहीं उठोगे तो क्या होगा, कैसे काम चलेगा। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर अरे चिड़िया तुम नहीं उठोगी क्या? चिड़िया जल्दी से उठ जाओ, चिड़िया बहुत सही बहुत सही, चिड़िया उठ गई हो, चलो तुम अपनी बच्ची को भी उठा दो, चलो अपनी बच्ची को उठा दो। अरे बच्ची उठ जाओ उठ जाओ बच्ची, उठ जाओ उठ जाओ बच्ची, चलो जल्दी से बच्ची उठ जाओ, मेरी प्यारी बच्ची हो ना, जल्दी उठ जाओ। अरे ये देखो बच्ची उठ भी गई। अरे लो लो चिड़िया तुम अपनी बच्ची को पकड़ो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, तुम दोनों जल्दी से उठ गए हो ना। इसके बाद तुम दोनों को जाना है फ्रेश होने के लिए। यहाँ पर देखो मम्मी जी तुमको बुलाने के लिए आ रही हैं। अरे गुड़िया यहाँ पर देखो तुम्हारी बहन और भाई फ्रेश नहीं होने गए हैं, चलो इनको कह दो तो फ्रेश होने के लिए चले जाएं।
अरे चिंटी और पिंटू, अरे Guddu, अरे तुम दोनों फ्रेश होने के लिए कब जाओगे? अरे भोलू राम जल्दी से फ्रेश होने के लिए चले जाओ, और चिड़िया तुम, तुम तो जल्दी से फ्रेश होने के लिए चले जाओ, मैं खाना पीना बना रही हूँ, तुम दोनों को खाना नहीं है क्या? ठीक है बहन, ठीक है, हम दोनों जाते हैं, आप अपना काम करने के लिए जाओ। आ जाओ गुड़िया, आ जाओ, तुम अपना काम करती रहो। उन दोनों को तुमने ऑर्डर दे दिया है, वो दोनों अब जल्दी से उठ जाएंगे। चलो चलो आ जाओ, आ जाओ चिड़िया, आ जाओ, तुम भी चलो अपनी मम, अपनी बहन के पास, ठीक है, आ जाओ आ जाओ, बहुत सही बहुत सही। ये लो तुम यहाँ बैठ जाओ और अपनी बहन की मदद करो खाना बनाने के लिए। अरे चिंटू तुम यहाँ बैठे हो, रुको रुको, हम तुम्हारे भाई पिंटू को भी उठा कर लाते हैं। अरे भोलू राम चलो चलो तुम पिंटू के पास और पिंटू को अपनी गोदी में बिठाकर यहाँ पर ले आओ। अरे ये लो ये लो, इसे गोदी में बिठा लो और चलो और चलो लेकर के। पिंटू देखो तुम्हें मामा तुम्हारे गोदी में बिठा कर लाए हैं और यहाँ पर आ जाओ, तुम अपने भाई के पास बैठो। और भोलू राम तुम आ जाओ, तुम आ जाओ अपनी जगह पर बैठो, ठीक है, तुम्हारे लिए अभी नाश्ता आ रहा होगा। ये लो ये लो, रुके रहो रुके रहो, यहाँ पर देखो तुम्हारे लिए कप में चाय रेडी है। ये लो ये लो ये, ये लो भोलू राम, जल्दी से कप में चाय पियो। और ये देखो तुम्हारे बहन की बच्ची है, इसे संभाल के रखना, ठीक है। और यहाँ पर देखो उनका निप्पल तो यहीं पर छूट गया है। अरे चिंटू और पिंटू ये लो तुम दोनों का निप्पल, ठीक है, ये लो तुम दोनों का निप्पल। अरे रुको हम इसे गैया को दे देते हैं, ये इसमें दूध भर देगी। ये लो बड़ी वाली गैया, इसमें दूध भर देना, ठीक है। चिंटू और पिंटू उसमें दूध पीते हैं, बहुत सही बहुत सही। अरे अरे ये देखो चिंटू और पिंटू के पापा, अरे तुमने नहा लिया क्या? अच्छा अच्छा, ये देखो ये फ्रेश वगैरह हो गए हैं। आ जाओ आ जाओ Guddu, आ जाओ, तुम यहाँ पर बैठो, ठीक है ठीक है, बहुत सही बहुत सही। ये लो तुम्हारे लिए नाश्ता भी रेडी है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर तुम्हारे लिए नाश्ता आ चुका है। चलो नाश्ता वास्ता कर लो और आ जाओ। चिंटू पिंटू अब तुम दोनों भी नहा लो, क्योंकि तुम्हें भी तो स्कूल जाना है ना। आ जाओ चिंटू यहाँ पर बैठो, और पिंटू तुम भी आ जाओ। पिंटू आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो फ्रेश हो जाओ, यहाँ पर ब्रश पड़ा है, ब्रश कर लो दोनों लोग, उसके बाद नहा धोकर आ जाना, ठीक है। अरे अरे चिड़िया क्या हुआ, अच्छे से बैठ जाओ अच्छे से। अरे ये देखो यहाँ पर देखो भोलू राम का घोड़ा। अरे भोलू राम के घोड़े यहाँ आओ तुम जरा सा, तो यहाँ आओ। भोलू राम ने तुम्हारी सवारी बहुत दिनों से नहीं की है। अरे भोलू राम तुम अपने घोड़े की सवारी क्यों नहीं करते आजकल? चलो आज तुम अपने घोड़े की सवारी कर लो तो। ये बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ पर देखो ये भोलू राम आज अपने घोड़े की सवारी करेगा। चलो थोड़ा सा घूम के आओ तो टिक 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 टिक। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भोलू राम, तुम तो आज अपने घोड़े की सवारी कर रहे हो। और यहाँ क्या हो रहा है? अरे ये देखो घर की रखवाली करने वाला कुत्ता आज घर के ऊपर क्यों चढ़ा हुआ है? अरे क्या बदमाशी है बेटा, जल्दी से नीचे उतर जाओ। चलो कुत्ते नीचे उतर जाओ, नीचे उतर जाओ। जब तक तुम्हारे मालिक तुमको डांटेंगे नहीं तब तक बदमाशी नहीं हटेगी ना।
अरे और यहाँ पर देखो, आज तो ये दादी माँ का तोता और दादी माँ का हाथी यहाँ पर आकर बैठे हुए हैं। अरे तुम दोनों यहाँ क्यों आए हो? अच्छा अच्छा, तुम्हारी दादी जी यानी कि तुम्हारी साथ रहने वाली औरत आज बाजार जा रही है ना, और देखो उसके पास कितने पैसे पड़े हैं। बहुत सही बहुत सही, Guddu की मम्मी तो बहुत ज़्यादा पैसे वाली है। अच्छा अच्छा, Guddu ही तो कमा कर उसको देता है। देखो Guddu के पास बड़ा वाला फ़ोन भी है ना, इसीलिए। और चलो हम देखते हैं कि आगे के गाँव में क्या हो रहा है। ओहो, यहाँ पर देखो ये तो शांति मैम है। अरे शांति मैम, आपके यहाँ क्या हो रहा है? और यहाँ पर देखो सभी बच्चे आज इकट्ठा हुए हैं। बहुत सही बहुत सही। अच्छा अच्छा, मुझे याद आया, कल शांति मैम ने सभी को कहा था कि उन्हें पिकनिक ले जाना है। और यहाँ पर देखो गाड़ी भी रेडी है, तो सभी बच्चे आज पिकनिक पर जाएंगे। ये वाला डक जाएगा, चिंकी पिंकी रिंकी जाएंगे, पतलू जाएगा और ये वाला प्यारा सा मोर जाएगा। है ना शांति मैम? बहुत बढ़िया शांति मैम, आप बच्चों को सब कुछ दिखाते हो, आप इन्हें पिकनिक पर ले जाते हो, इन्हें योगा सिखाते हो, इन्हें डांस सिखाते हो और इन्हें पढ़ना बताते हो। बहुत सही। चलो चलो तुम लोग जाओ अपने काम पर और हम भी देखते हैं कि आगे की कहानी में क्या चल रहा है। तो चलो देखते हैं कि आगे की कहानी में क्या चल रहा है। अरे ये देखो क्या हो रहा है। Guddu तो खाना पीना खा करके तैयार हो चुका है और अपनी ड्यूटी पर जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये देखो आ रही है उसकी कार। अरे लगता है आज वो कार से नहीं जाएगा। और ये क्या, ये देखो यहाँ पर आ चुका है भोलू राम। अरे भोलू राम, तुम अपना घोड़ा लेकर आ चुके हो। टिक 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 टिक, बहुत सही भोलू राम। चलो भोलू राम नीचे उतर जाओ, आ जाओ आ जाओ, यहाँ बैठ जाओ। बहुत सही भोलू राम, तुम तो बहुत ही जल्दी आ गए लौट करके। अब देखो इसी घोड़े की सवारी करके मुझे लगता है गुड़ी Guddu भी अपने काम पर जाएगा। आ जाओ Guddu, घोड़े की सवारी से तुम भी जाना अपने काम पर, ठीक है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे भोलू राम, जरा Guddu को भी सिखा दो कि घोड़े की सवारी कैसे की जाती है, ठीक है। यहाँ पर देखो भोलू राम, Guddu बैठ तो गया है लेकिन उसे अच्छे से चलाना नहीं आता। चलो चलो चलो, अरे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया Guddu, तुम तो थोड़ा बहुत चला ले रहे हो। ओ वाह, चलो चले जाओ तुम अपने काम पर। और यहाँ पर देखो क्या चल रहा है। ये देखो चिंटू और पिंटू ने नहाया कि नहीं नहाया। अरे चिंटू और पिंटू क्या बदमाशी है, तुम दोनों ने ब्रश तो कर लिया है लेकिन अभी नहाए नहीं हो। चलो यहाँ पर आओ, नहला देता हूँ मैं तुम्हें, नहला देता हूँ। तुम लोग बहुत बदमाश हो गए हो, क्यों नहा नहीं रहे हो? अरे भैया क्या बताएं, बहुत ठंडा पानी है। अरे अरे बदमाश, ये देखो कितना गर्म पानी है। अरे भैया बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है, मत डालो ना प्लीज़ भैया प्लीज़, बहुत ठंडा पानी है। अरे पिंटू ये लो। अरे भैया सच में बहुत ठंडा पानी है। अरे बस करो बस करो, प्लीज़ बस करो। ठीक है ठीक है, अब नहीं नहला रहा, आ जाओ आ जाओ, यहाँ पर बैठो। और तुम्हारी मम्मी कहाँ है? अरे गुड़िया चलो, तुम्हारे बच्चों ने नहा धो लिया है, आ जाओ आ जाओ, इनको रेडी कर दो स्कूल जाने के लिए। और चिड़िया तुम भी एक बच्चे को रेडी कर दो स्कूल जाने के लिए। अरे ये क्या, Guddu के पापा आज अपना फ़ोन तो घर पर ही भूल आए हैं। अरे कितने लापरवाह हो गए हैं Guddu के पापा, अभी लौट कर आएंगे और लेकर जाएंगे अपना फ़ोन। और यहाँ पर देखो वो आ भी गए हैं, ये देखो। अरे Guddu के पापा, क्या आप अपना फ़ोन घर पे ही भूल गए हो ना? हाँ हाँ, क्या बताऊं भाई, जल्दबाजी में हो जाता है। ये लो ये लो, आप अपना फ़ोन लो और चले जाओ। टिक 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 टिक, बहुत सही बहुत सही। ये देखो वो तो चले गए। ठीक है, तो ये देखो बच्चे भी तैयार हो चुके हैं और यहाँ पर देखो उनका स्कूल बस भी आ चुका है। आ जाओ बच्चों, चिंटू और पिंटू, चलो तुम दोनों ने बैग भी ले लिया है ना, आ जाओ गाड़ी में बैठो और चले जाओ अपने स्कूल की तरफ। Okay bye. तो यहाँ पर देखो आज की कहानी देखने में तो मुझे बहुत मजा आया, आपको भी अगर मजा आया हो तो इस कहानी को लाइक करना, ठीक है गाइस, बाय।